हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से आप सभी का वेलकम है BIO With ACI YouTube channel पे। तो स्टूडेंट्स, आप सभी भी अगर BA, BSc, BCom या फिर MA, MSc, MCOM कर रहे होंगे तो आप सभी के मन में लगातार एक प्रश्न काफ़ी दिनों से गूंज रहा है कि सर ये सेशनल एग्ज़ाम क्या होता है, क्योंकि अब तो आप सभी को ये मालूम चल गया है कि सेमेस्टर मोड में पढ़ाइयाँ चालू हो गई हैं। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया विश्वविद्यालय से संबंधित जितने भी कॉलेज हैं सभी कॉलेज में BA, BSc, BCom, MA, MSc, MCOM सभी में सेमेस्टर मोड में पढ़ाई चालू हो गई है। सेमेस्टर मोड में एग्ज़ाम्स भी आगे होने वाले हैं आप सभी के। तो स्टूडेंट्स, आप सभी के मन में एक लगातार प्रश्न आता है कि सर सेशनल एग्ज़ाम को लेकर कोई जानकारी नहीं मिल रही है, क्योंकि सेमेस्टर के अंत में तो एग्ज़ाम होगा लेकिन उससे पहले ये सेशनल एग्ज़ाम क्या है। और जैसा कि आप सभी यहाँ पर जो नोटिफिकेशन विश्वविद्यालय द्वारा जारी किया गया था उसमें ये बोला गया था कि हर सेमेस्टर में जो है तीन तीन सेशनल एग्ज़ाम होंगे, प्रथम, द्वितीय और तृतीय। इस तरह से यहाँ पर जो है नोटिफिकेशन में विश्वविद्यालय द्वारा ये बात बताई गई थी। स्टूडेंट्स, आप सभी स्टूडेंट्स को कोई जानकारी सेशनल एग्जाम के बारे में नहीं कहीं से मिल रही है और आप सभी को इस वीडियो को बनाने का जो मकसद है वो केवल यही है कि आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक अगर देख लेंगे तो उसके बाद आपके मन में सेशनल एग्जाम को लेकर कोई भी डाउट नहीं होगा और आपको ये भी पता चल जाएगा कि सेशनल एग्जाम क्यों ज़रूरी है आपके फाइनल एग्जाम्स के लिए। तो स्टूडेंट्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी से एक बार रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो जरूर हमारे चैनल BIO With ACI को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही स्टूडेंट्स बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें और आपके मन में कोई भी प्रश्न हो इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप जरूर प्रश्न करिएगा, मैं आप सभी के प्रश्नों का कमेंट पर रिप्लाई भी दूंगा। तो स्टूडेंट बात की जाए अगर सेशनल एग्जाम की तो मैं आप सभी को बता दूं BA, BSc, BCom किसी भी सेमेस्टर की पढ़ाई हो, first semester, third semester, second semester, चाहे MA, MSc, MCOM first semester की पढ़ाई हो, सेकंड सेमेस्टर की पढ़ाई हो, हर सेमेस्टर में सेशनल एग्ज़ाम देना अनिवार्य है। सेशनल एग्ज़ाम जो स्टूडेंट्स होता है ये आपके कॉलेज में होगा, लेकिन ये जो एग्ज़ाम है ये इसलिए अनिवार्य है क्योंकि इस एग्ज़ाम में टोटल मार्क्स जो आपके बनेंगे वो 25 नंबर बनेगा और ये जो 25 नंबर सेशनल एग्ज़ाम का बनेगा ये 25 नंबर आपके फाइनल एग्ज़ाम जो आपके सेमेस्टर के अंत में होगा विश्वविद्यालय कराएगा उस एग्ज़ाम का जो 75 नंबर का पेपर होगा उसके साथ ये 25 नंबर जुड़ेगा। यानी स्टूडेंट्स अगर आप सेशनल एग्ज़ाम में एब्सेंट हो जाएंगे तो पहली बात तो विश्वविद्यालय का जो नियम है उसके अनुसार अगर आप सेशनल एग्ज़ाम में एब्सेंट हो जाते हैं तो आपको मुख्य परीक्षा जो आपकी सेमेस्टर के अंत में होगी उसमें बैठने ही नहीं दिया जाएगा, आपको वहां से भी एब्सेंट कर दिया जाएगा। तो एक बात स्टूडेंट्स आप सभी बिल्कुल स्पष्ट समझ लीजिए, सेशनल एग्जाम को देना बहुत ज़रूरी है। अगर सेशनल एग्जाम में एब्सेंट होते हैं तो मेन एग्जाम जो आपका होगा उसमें भी आप स्वतः ऑटोमेटिकली एब्सेंट हो जाएंगे। तो स्टूडेंट्स अब यहाँ पर आप लोग लगातार ये प्रश्न कर रहे हैं कि सर तीन तीन सेशनल एग्जाम हर सेमेस्टर में तीन बार सेशनल एग्जाम देना होगा। तो बिल्कुल स्टूडेंट्स यहाँ पर तीन बार सेशनल एग्जाम इसलिए बनाया गया है व्यवस्था, ये जो हर तीन बार जो सेशनल एग्जाम जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं लिखा हुआ है प्रथम, द्वितीय और तृतीय, प्रथम सेशनल एग्जाम साढ़े बारह अंक का, द्वितीय सेशनल एग्जाम भी साढ़े बारह अंक का और तृतीय सेशनल एग्जाम भी साढ़े बारह अंक का होगा। क्योंकि सिर्फ मैंने आपको बताया कि टोटल 25 अंक यहाँ से जो है आपके निकाले जाएंगे सेशनल एग्जाम से, जो आपके मेन एग्जाम में आगे चलकर जुड़ेंगे। तो स्टूडेंट्स साढ़े बारह, साढ़े बारह और साढ़े बारह ये तो काफ़ी ज़्यादा हो गए, 25 से भी ज़्यादा हो गए। तो स्टूडेंट्स ये इसलिए ऐसी व्यवस्था बनाई गई है क्योंकि इसमें से यानी तीन, अगर आप तीनों सेशनल एग्जाम में बैठते हैं अपने कॉलेज में तो उन तीन सेशनल एग्जाम में से दो जो सेशनल एग्जाम जिनमें आप सबसे ज़्यादा मार्क्स पाए होंगे उन दो सेशनल एग्जाम्स के मार्क्स को जोड़कर आपकी यूनिवर्सिटी के पास पहुंचा दिया जाएगा। यानी स्टूडेंट्स सेशनल एग्जाम अगर आप तीनों देते हैं तो आपका फ़ायदा होगा, क्योंकि तीनों सेशनल एग्जाम में ये फ़ायदा होगा कि आपके दो सेशनल एग्जाम जो हैं, अगर जिनमें भी जिन दो सेशनल एग्जाम में आपके ज़्यादा नंबर होंगे उन्हीं सेशनल एग्जाम के मार्क्स को जोड़ा जाएगा। तो स्टूडेंट कम से कम आपको दो सेशनल एग्जाम तो जरूर अटेंड करना ही है। अगर आप दो भी नहीं अटेंड करते हैं, तीन में से केवल एक अटेंड करेंगे तब तो आपको एब्सेंट कर दिया जाएगा। तो इसलिए कम से कम तीन अगर आप सेशनल एग्जाम अपने कॉलेज में नहीं अटेंड कर पा रहे हैं हर सेमेस्टर में, तो कम से कम दो सेशनल एग्जाम तो जरूर आपको अटेंड करना है, क्योंकि दो सेशनल एग्जाम के मार्क्स ही जोड़े जाएंगे। तीन में से दो सेशनल एग्जाम के मार्क्स जोड़े जाएंगे। कौन से? जिन दो सेशनल एग्जाम में आप सबसे ज़्यादा नंबर पाए होंगे। तो इस तरह से 25 पूर्णांक में आपने जो भी दो सेशनल एग्जाम्स के मार्क्स जोड़ के 25 में जो भी आपका बनेगा वो आपका जो है यूनिवर्सिटी को भेज दिया जाएगा। तो स्टूडेंट्स सेशनल एग्जाम के बारे में ये बात तो आपको समझ में आ गई। अब स्टूडेंट्स आप सभी ये भी प्रश्न करते हैं कि सर सेशनल एग्जाम में कॉपी क्या यूनिवर्सिटी देगी या फिर कॉपी कहाँ से मिलेगी। तो स्टूडेंट्स मैं आप सभी को बताना चाहूँगा सेशनल एग्जाम में कॉपी जो है वो आपको खुद से ही जो है लेकर जानी है। यानी आपको विश्वविद्यालय जो नोटिस जारी किया गया है उसके अनुसार पाँच पेज का एक रजिस्टर बना लेना है और इस पाँच पेज के रजिस्टर में आपको तीनों सेशनल एग्जाम दे देने हैं। पाँच पेज के रजिस्टर में तीनों सेशनल एग्जाम आपको दे देना है। जो क्वेश्चन पेपर होगा वो आपके कॉलेज के टीचर्स बनाएंगे और उसी क्वेश्चन पेपर का आंसर आपको उस कॉपी में देना है। तो पाँच पेज यानी पाँच पेज में पाँच पेज की कॉपी में आपको सेशनल एग्जाम देना है। सेशनल एग्जाम देने के बाद वो कॉपी तीन से चार दिन में चेक हो जाएगी और उसके बाद आपको उसका मार्क्स भी आपके कॉलेज में पता चल जाएगा। कॉलेज में नोटिस बोर्ड पे वो लगा दिया जाएगा और अगर कॉलेज के नोटिस बोर्ड में नहीं लगाया गया तो आप अपने टीचर से कांटेक्ट करके जो है अपने सेशनल एग्जाम के मार्क्स को जान सकते हैं। तो स्टूडेंट्स काफ़ी फ़ायदा है आप सभी का। अगर आप तीन में से तीनों सेशनल एग्जाम देंगे तो उनमें से दो जो सेशनल एग्जाम जिनमें आपके सबसे ज़्यादा नंबर होंगे उसी को जोड़कर आपको भेजा जाएगा, आपके मार्क्स को यूनिवर्सिटी में भेजा जाएगा। और दो ही देंगे तो इसका मतलब आप कहीं ना कहीं एक सेशनल एग्जाम अगर एब्सेंट कर देंगे तो उससे आपके अधिकतम मार्क्स बनने की जो पॉसिबिलिटी है वो कहीं ना कहीं कम हो जाएगी। तो ये तो आपको समझ में आ गया कि कॉपी आपको खुद से बनानी है। कॉपी में सेशनल एग्जाम देने के बाद वो कॉपी आपके कॉलेज में जमा हो जाएगी, आपको देखने के लिए मिल सकती है, लेकिन उसके बाद फिर से वो जमा हो जाएगी और अगला sessional exam, first sessional exam के बाद सेकंड सेशनल एग्जाम में फिर वो कॉपी आपको मिलेगी, फिर आप उसमें सेकंड सेशनल एग्जाम देंगे, फिर वो कॉपी जमा हो जाएगी फिर आपको मार्क्स देखने के लिए शायद वो कॉपी आपके कॉलेज से मिल जाए, क्योंकि नियम तो बनाया गया है कि कॉपी जो स्टूडेंट्स हैं उनको दिखाने के लिए दी जाए। उसके बाद फिर से वो कॉपी जमा हो जाएगी और फिर थर्ड सेमेस्टर एग्जाम जो आप देंगे फिर से तब आपको वो कॉपी दोबारा से मिलेगी। अगर वो कॉपी भर जाती है तो आपको दूसरी कॉपी बनानी पड़ेगी। तो इसमें इस तरह से आपको सेशनल एग्ज़ाम देना है। टोटल हर एक सेशनल एग्ज़ाम का जो ड्यूरेशन है वो केवल एक घंटा है, यानी सेशनल एग्ज़ाम एक घंटे का ही होगा और साढ़े बारह अंक का होगा। ठीक है, मैक्सिमम साढ़े बारह नंबर का सेशनल एग्ज़ाम होगा। कम से कम दो सेशनल एग्ज़ाम अटेंड करना अनिवार्य है। अगर आप दो सेशनल एग्ज़ाम अटेंड नहीं करते हैं तब की कंडीशन में आपको यूनिवर्सिटी के सेमेस्टर के अंत में होने वाले जो यूनिवर्सिटी का एग्ज़ाम होगा जो पचहत्तर नंबर का होगा उसमें आपको बैठने नहीं दिया जाएगा। ये स्पष्ट रूप से रूल है, क्योंकि सेशनल एग्ज़ाम के मार्क्स अगर यूनिवर्सिटी के पास नहीं पहुंचेंगे, अगर आप सेशनल एग्ज़ाम में ही एब्सेंट हो जाएंगे तो यूनिवर्सिटी आपको मेन एग्ज़ाम से भी क्या कर देगी, एब्सेंट कर देगी। तो स्टूडेंट्स आपको समझ में आ रहा होगा। अब आपके मन में कोई प्रश्न अगर सेशनल एग्जाम को लेकर है तो आप ज़रूर कमेंट करिए, मैं आप सभी के कमेंट पर रिप्लाई भी देने का प्रयास करूंगा। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू.